नमस्कार दोस्तों, आज हम एक टॉपिक पे डिस्कस करेंगे जिसमें हमारे prime minister mister Narendra Modi ji ने दो ऐसे बयान दिए जिससे पूरा मीडिया वर्ग मज़ा ले रहा है। radar सिस्टम और ईमेल और डिजिटल कैमरे का यूज करना। इनको यही लगता है Modi ji is a god, he can do anything, सब कुछ ऐसे इनका वर्ड है, modi hai to mumkin hai। तो हो सकता है इनके टाइम में ही सब कुछ डेवलपमेंट हुआ हो, बाकी कुछ है ही नहीं। और इस चीज़ को ये लोग ऐसे फैलाते हैं प्रोपेगेंडा करके कि हर इंसान को लगता है ये हकीकत है। इनको लगता है ना कि जो ये बोलेंगे वही हकीकत है इस सिस्टम में, इस दुनिया में, और कुछ नहीं है। तो ये कोई गलत बात नहीं है, modi जी ने जो भी बोला उनके हिसाब से सब सही है, क्योंकि ये जो पार्टी है और जो ये ऑर्गेनाइजेशन है ये टोटली फेक सिस्टम पर बेस्ड है और उनके लीडर को ये लगता है जो ये बोलेंगे इनके सो कॉल्ड भक्त टोटली विश्वास करेंगे और इतने आदी हो चुके हैं ना इसको। तो बात ये आती है कि हमारे जो प्राइम मिनिस्टर हैं और इतना ज़्यादा ज्ञान लेके हमारी पब्लिक को कैसे बोल सकते हैं, इतना कॉन्फिडेंटली कैसे? इसके पीछे पिछले पाँच सालों या पंद्रह साल की जो उनकी राजनीति है वही है। प्रॉब्लम ये नहीं है कि हमारा ये डेवलपमेंट कब हुआ, ये इन्होंने यूज़ कब किया। प्रॉब्लम ये है कि साइंटिफिक व्यू जो सिस्टम है इंडिया का, इसका आउटवर्ड में कैसा रिस्पॉन्स होगा, जो लीड करते हैं science को उनके प्रति कैसी ये भावना होगी। और ये सब politics है, कैसे किसी को डिमोरलाइज करना है, किसे किसको ऊपर लाना है। वैसे भी इस गवर्नमेंट ने, इन प्राइम मिनिस्टर ने सारे गवर्नमेंट के जितने भी इंस्टीट्यूट्स हैं इनकी बजा के रखी है सिर्फ प्राइवेटाइज करने के लिए दो कंपनियों के लिए। अब ये प्रधानमंत्री जी या बीजेपी या जो भी कोई कुछ भी बोले मायने वो नहीं रखता, मायने ये रखता है कि आप उसे फॉलो क्यों नहीं कर रहे। अगर आप इसे फॉलो नहीं करते तो आप एंटी नेशनल हैं, वरना आप नेशनल हैं। That's the main propaganda is going. तो भैया प्रॉब्लम ये है इस देश में आने वाले पाँच साल कैसे होंगे इस इलेक्शन के बाद डिसाइड होगा। आप हकीकत में जीना चाहते हैं या एक ऐसे माहौल में जीना चाहते हैं जो सिर्फ झूठ का पुलिंदा बांधे और नफरत फैलाए। तो दोस्तों डिसाइड आने वाला इलेक्शन करेगा इंडिया का फ्यूचर क्या होगा, उसकी यंग जनरेशन कैसे जाएगी। बाकी सब तो चलता रहता है, सभी पार्टियां ऐसी ही हैं। Thank you for watching, please like and share and subscribe जरूर करना।